नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी के दौरान आने वाले सूजन के बारे में। लगभग 50 से लेकर 80 प्रतिशत महिलाओं को ना प्रेगनेंसी के दौरान सूजन की समस्या हो जाती है और इसको Oedema कहा जाता है। बाकी देखिए, बहुत सारी महिलाओं को ना पैरों में सूजन की समस्या ज़्यादा होती है। इसके अलावा महिलाओं को शरीर के और भी पार्ट में, अंगों में सूजन की समस्या हो जाती है। तो कई बार तो ये नॉर्मल होता है, कई बार ये खतरनाक भी हो जाता है। तो सूजन की समस्या क्यों होती है, कहाँ कहाँ होती है, इसके अलावा सूजन से बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं। और ऐसा भी कहा जाता है कि सूजन से आप लड़का लड़की का पता लगा सकते हैं, तो क्या यह बात सच है या फिर हमें सूजन वैसे ही होती है? तो आज हम इन सभी के बारे में जानेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ देखिए, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं। सो फ्रेंड्स देखिए, नॉर्मली होता ये है कि प्रेगनेंसी के दौरान ना हमारे शरीर में बहुत सारे बदलाव होते हैं, हार्मोनल चेंजेस होते हैं, वजन बढ़ता है। इसके अलावा क्या होता है कि हमारे शरीर में ना ब्लड फ्लो लगभग 50% तक बढ़ जाती है, मतलब कि 50% ज़्यादा हमारा शरीर ब्लड का निर्माण करता है और लगभग 50% ही एक्स्ट्रा तरल यानी कि फ्लूइड का निर्माण करता है, जिस वजह से कि सूजन आने की समस्या हो जाती है। और बच्चा भी आपके शरीर से ही जरूरी पोषक तत्व लेता है, तो इस वजह से ज़्यादा खून बनना, ज़्यादा फ्लूइड होने की मात्रा बढ़ जाती है, जिस वजह से कि नॉर्मली महिलाओं को सूजन की समस्या हो जाती है। और ख़ास तौर से पैरों में, क्योंकि पैरों पे ही सबसे ज़्यादा दबाव पड़ता है और वहीं पे ही सूजन की समस्या होती है और दर्द भी हो जाता है कई बार। तो पैरों का सूजन तो सभी महिलाओं को होता है, लगभग 90% महिलाओं को। बाकी इसके अलावा होंठों में सूजन की समस्या हो जाती है। अगर आपके भी होंठों में सूजन की समस्या हो गई है तो ये हार्मोन्स की वजह से होता है, डिलीवरी के बाद ठीक हो जाएगी, चिंता मत कीजिए। इसके अलावा बहुत सी महिलाओं को ना मसूड़ों में सूजन की समस्या हो जाती है, तो ये भी प्रेगनेंसी की वजह से ही होती है, हार्मोन्स की वजह से, बदलाव की वजह से। तो अगर आपके भी मसूड़ में सूजन आ गई है तो थोड़ा सा ध्यान रखिए, केयर कीजिए और बहुत ज़्यादा है तो डॉक्टर के पास जाइए। इसके अलावा बहुत सारी महिलाओं को ना हाथों में सूजन की समस्या हो जाती है, हाथ सूज जाते हैं, तो ये भी ब्लड फ्लो की वजह से होता है, तो इसमें भी चिंता करने की कोई बात नहीं है, ये भी नॉर्मल है। इसके अलावा बहुत सारी महिलाओं को, मतलब कि सभी महिलाओं को स्तनों में सूजन की समस्या हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि नॉर्मली आपको मालूम ही है कि बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, आपका बॉडी अपने आप को डिलीवरी के लिए तैयार करता है और डिलीवरी के बाद बच्चे को दूध पिलाना होता है, तो उस हिसाब से अपने आप को रेडी करता है। तो इस चक्कर में जो है कई बार आपके ब्रेस्ट में भी सूजन की समस्या हो जाती है। अगर आपको ब्रेस्ट में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या हो रही है तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, नहीं तो हल्का फुल्का सूजन है तो उससे कोई दिक्कत नहीं है और ये नॉर्मल है। इसके अलावा ज़्यादातर महिलाओं को प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर में प्राइवेट पार्ट में भी सूजन की समस्या हो जाती है और कई बार तो यूरिन पास करने में भी दिक्कत आती है, क्योंकि सूजन की वजह से दर्द वगैरह की समस्या हो जाती है। बच्चा नीचे आता है तो प्रेशर बनाता है और इस वजह से ही काफ़ी ज़्यादा प्राइवेट पार्ट पे प्रेशर पड़ती है और आपको सूजन की समस्या भी हो जाती है। और नॉर्मली जैसे कि मैंने आपको बताया कि पैरों में सूजन की समस्या ज़्यादा हो जाती है, तो इसका कारण यही है कि वज़न बढ़ता है तो सारा भार हमारे निचले हिस्से पे ही आता है, तो इस वजह से हमारे प्राइवेट पार्ट पे या फिर पूरे पैर में भी सूजन की समस्या हो जाती है। और हाँ देखिए, बहुत सा महिलाओं को ना प्रेगनेंसी में नाक में सूजन की प्रॉब्लम हो जाती है। तो पुराने ज़माने में तो इसे कहा जाता था कि बेटी होगी तो नाक में सूजन आ जाती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये नॉर्मल है और ये प्रेगनेंसी की वजह से ही होती है। तो नाक में भी सूजन होना नॉर्मल है। इसके अलावा चेहरे पे भी सूजन की समस्या हो जाती है, तो और आपका भी चेहरा हल्का फुल्का सूज गया तो कोई बात नहीं, लेकिन हाँ बहुत अधिक मात्रा में आपके चेहरे पे सूजन आ रही है, हाथ आपके काफ़ी फूल गए हैं, बहुत मोटे मोटे हो गए हैं और उसमें काफ़ी ज़्यादा दर्द भी होता है, तो ऐसे में आपको डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए। क्योंकि देखो कई बार ना ये प्रेगनेंसी में डायबिटीज़ की वजह से हो सकता है। सूजन की समस्या तो होती है, साथ ही साथ आपको ना कमजोरी लगना, धुंधला दिखाई देना, इसके अलावा ब्लीडिंग है वगैरह होने की समस्या होना, निचले हिस्से में दर्द होने की समस्या होना, बहुत सारी चीज़ें होने लग जाती हैं। तो मैं आपको जैसा हमेशा कहती हूँ कि अपने डॉक्टर के संपर्क में रहिए ताकि आपका जो भी चेकअप हो वो टाइम टू टाइम होता रहे, ताकि कोई भी दिक्कत हो, डायबिटीज़ की हो, बीपी की हो, थायराइड की हो, या फिर कुछ और भी दिक्कत हो, खून की कमी हो, जो भी दिक्कत होगी डॉक्टर देख लेंगे। बाकी देखिए प्रेगनेंसी में सूजन की समस्या वैसे तो क्यों होती है मैंने आपको बता ही दिया, लेकिन इसके अलावा क्या होता है कि अगर हम बहुत ही लंबे समय तक खड़े रहते हैं ना, एक ही जगह पे लंबे समय तक खड़े हैं, तो इस वजह से भी सूजन की समस्या हो जाती है। इसके अलावा अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा काम करती हैं तो आप ज़्यादा थक जाती हैं और ज़्यादा थकने की वजह से, शरीर पर ज़्यादा लोड पड़ने की वजह से भी कई बार सूजन की समस्या हो जाती है। इसलिए भाई काम भी करो और आराम भी करो, ज़्यादा काम के चक्कर में रहेंगे तो शरीर में बहुत सारी दिक्कतें होंगी। इसके अलावा क्या होता है कि अगर आप अपने खाने में बहुत ज़्यादा सोडियम यानी कि नमक का इस्तेमाल करते हैं तो ऐसे में भी आपके शरीर में सूजन की समस्या ज़्यादा हो सकती है, इसलिए ज़रूरत से ज़्यादा नमक का इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा देखो जी, एक कारण होता है हमारा वज़न बढ़ना। जैसे जैसे वज़न बढ़ता है वैसे वैसे ही हमारे शरीर पे दबाव पड़ता जाता है, तो उस वजह से ही कई बार सूजन की समस्या हो जाती है। और हाँ देखो जी, इसका एक कारण हो सकता है बहुत ज़्यादा कैफीन लेना। अगर आप बहुत ही अधिक मात्रा में कैफीन लेती हैं, जो कि आपको चाय, कॉफ़ी, चॉकलेट या फिर सॉफ्ट ड्रिंक से मिलती है, तो ज़्यादा कैफीन लेने से भी सूजन की समस्या ज़्यादा होती है, इसलिए लिमिट मात्रा में ही चाय कॉफ़ी का सेवन करें। बाकी देखो जी, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो इस वजह से भी कई बार सूजन की समस्या हो जाती है, इसलिए आप कोशिश करें कि आपके शरीर में खून की कमी ना रहे और आप आयरन वाली चीज़ें लेते रहें। डॉक्टर आयरन के सप्लीमेंट देते हैं, उसको भी लेते रहें। बाकी चलो जी, अब ये भी जान लेते हैं कि प्रेगनेंसी में अगर आपको सूजन की समस्या हो गई है तो आप इससे बचने के लिए क्या उपाय कर सकती हैं। देखो वैसे तो सूजन है तो डिलीवरी के बाद आपका धीरे धीरे ठीक हो जाएगा, लेकिन इसके अलावा भी आप कुछ चीज़ें कर सकती हैं जिससे कि आपको और ज़्यादा सूजन ना आए। तो देखो जैसे कि मैंने आपको बताया कि लंबे समय तक एक ही जगह पे खड़े ना रहें, पैर लटका के ना बैठें। बाकी देखिए अगर आपका काम ऐसा है कि आपको लंबे समय तक बैठे रहना पड़ता है या फिर खड़े रहना पड़ता है, तो बीच-बीच में आपको थोड़ा सा ब्रेक लेना है और अपने पैरों को हिलाना है, थोड़ा सा चलना है, मूवमेंट करना है, ताकि ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाए और सूजन की समस्या कम हो। इसके अलावा अगर आप ज़्यादा चाय कॉफ़ी पीती हैं तो उसका सेवन कम कर दीजिए, ज़्यादा नमक का सेवन करते हैं तो उसका सेवन कम कर दीजिए। और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं कि अगर आप बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े पहनते हैं तो ढीले ढाले कपड़े पहनना स्टार्ट कर दीजिए, कॉटन के कपड़े पहनिए, ज़्यादा टाइट जूते या फिर सैंडल वगैरह मत पहनिए, क्योंकि शरीर ज़्यादा तंग रहेगा तो सूजन की समस्या और ज़्यादा होगी। इसलिए कंफर्टेबल कपड़े और जूते आपको पहनने होंगे। और हाँ देखिए, आप मालिश करवा के भी अपनी सूजन को कम कर सकती हैं और सूजन में कई बार दर्द की समस्या हो जाती है तो मालिश करने से दर्द में भी फ़ायदा होगा और आपका सूजन भी कम होगा। इसके अलावा आप ले सकते हैं पोटेशियम रिच डाइट, क्योंकि पोटेशियम ना आपके शरीर में जो तरल पदार्थ होता है ना उसको बैलेंस करने में आपकी हेल्प करता है। तो उसके लिए आप आलू, बीन्स, दालें, दही और केला ये ले सकते हैं, मतलब कि जिनमें पोटेशियम की मात्रा पाई जाती है आप उन चीज़ों को ले सकते हैं खाने में, तो इससे भी आपके शरीर में सूजन की समस्या कम हो सकती है। बाकी देखो जी, अब आप समझ ही गए होंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान सूजन की समस्या क्यों हो जाती है और आपको इस बात का भी जवाब मिल ही गया होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान सूजन आने से लड़का लड़की का कोई संबंध नहीं है। अगर आपके दिमाग में अभी भी डाउट है तो मैं आपको एक बात बता दूँ कि जब मैं प्रेग्नेंट थी तो मेरे पैरों में सूजन आ गई थी, तो कहा जाता है कि सूजन आने से लड़का होता है। और मेरे एक फैमिली मेम्बर हैं और उनके पैरों में मुझसे ज़्यादा सूजन आया था और उनको लड़की हुई है, यानी कि हम दोनों के ही पैरों में सूजन आई थी और हम दोनों को अलग-अलग बच्चा हुआ, मुझे लड़का हुआ उनको लड़की हुई। तो मतलब यही है कि सूजन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लड़का होगा या फिर लड़की होगी। बाकी मेन कारण मैंने आपको बता ही दिया और दूर करने के उपाय भी बता दिए। तो I think कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। बाकी मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।